हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Accounts tv पर। दोस्तों आज है हमारी वीडियो नंबर 26 और आज की वीडियो में हम एक और क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि है complete question with capital adjustment, change in psr का एक और complete question but with capital adjustment. दोस्तों Capital Adjustment का अगर आपको नहीं पता क्या है कि क्या चीज़ इसमें होता है Capital Adjustment में, तो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट मैंने इससे पिछली वीडियो, वीडियो नंबर 25 में बता रखा है, जाकर आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है और आई बटन में भी लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए दोस्तों आज का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और हाँ उसी अप्रोच से करने वाले हैं जिस अप्रोच से हमने पिछला क्वेश्चन करता है, यानी कि वीडियो नंबर 24 भी नहीं देखी तो वो भी देख लिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, किस तरीके से क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है, एक ऐसी अप्रोच बता रखी है आपको, ठीक है, एक ट्रिक कह सकते हो आप, वो जाकर देख सकते हो, लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में भी और आई बटन में भी। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आइए दोस्तों अब हम करने वाले हैं अपना क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर मैं ले रहा हूँ क्वेश्चन नंबर 32, पेज नंबर 4.45, टी एस ग्रेवाल 2019 एडिशन। अगर आपके पास बुक है तो बुक में से खुद ट्राई करने की कोशिश करें, ठीक, अगर नहीं है तो क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे अवेलेबल हो जाएगा, हम यहाँ पर करते हैं। देखो मैंने फॉर्मेट बना रखे हैं पहले से ही, ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है following is the balance sheet of A and B who shared profit and losses in the ratio two is to one, यानी कि ए और बी की रेशियो दे रखी है हमें यहाँ पे टू इज टू वन, ये इनकी ओल्ड रेशियो है, ठीक, यही करा था हमने उसमें भी। उसके बाद कह रहा है कि on the above date partners change ratio three is to, यानी कि इनकी न्यू रेशियो हो गई थ्री इज टू टू, ठीक। उसके बाद goodwill वैल्यूड हो रखी है 3 लाख, तो यहाँ से हम इनकी सेक्रीफाइसिंग पहले ही निकाल लेते हैं। सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या होती है, ओल्ड माइनस न्यू, तो अगर मैं निकालूँ तो two by three minus three by five, यहाँ अगर निकालूंगा तो वन बाई थ्री बी की निकाल रहा हूँ तो टू बाई फाइव ये हो जाएगा, एलसीएम आ जाएगा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन, पाँच तीन पंद्रह, तीन तीन नौ, यहाँ भी पंद्रह एलसीएम, तीन पंचे पंद्रह, पाँच दूनी दस, दो पाँच तीन पंद्रह, दो तीन छः, यानी कि ये हो गया माइनस वन बाई फिफ्टीन और ये हो जाएगा वन बाई फिफ्टीन, यानी कि ये सेक्रीफाइस कर गया और ये गेन कर गया। goodwill कितनी दे रखी है, 3 लाख की, तो 3 लाख का अगर मैं वन बाई फिफ्टीन निकालूँ तो कितना होगा, फिफ्टीन टू थर्टी, यानी कि हो गया ट्वेंटी थाउजेंड रुपये की हमें एंट्री करनी है goodwill की। आइए अब करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहले मैंने बता रखा है बैलेंस शीट में जो वैल्यूज़ है वो लिखनी है, सिर्फ और सिर्फ अगर कोई रिजर्व वगैरह या फिर कोई भी जो बटनी है वो चीज़ छोड़ के। कैपिटल अकाउंट बिल्कुल आएंगे तो कैपिटल अकाउंट्स लिखो, ए का आएगा बी का आएगा, ठीक। उसके बाद रिजर्व बटेगा तो रिजर्व नहीं लिखना है, ठीक है। क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स हैं आपके दो लाख के वो छोड़ो, वैल्यू तो बाद में लिखनी है। Land and building, land and building इस तरीके से लिख रहा हूँ, लैंड एंड बिल्डिंग। उसके बाद कह रहा है फर्नीचर, फर्नीचर, उसके बाद स्टॉक, डेटर्स, स्टॉक है, डेटर्स है और बैंक और कैश दोनों है, तो बैंक भी लिख दो और कैश भी लिख दो। अब अपना रिवैल्यूएशन से स्टार्ट करेंगे। The value of land and building five lakh, यानी कि देखो दो लाख नब्बे हज़ार से पाँच लाख की होगी तो वैल्यू बढ़ गई। By land and building account दो लाख नब्बे हज़ार से पाँच लाख की होगी तो दो लाख दस हज़ार की बढ़ गई वैल्यू। और कुछ है adjustment, reserve is to be maintain, reserve का कुछ नहीं आएगा, रिजर्व जो है तीन लाख पे बनाना है, इसकी दूसरी एंट्री नहीं करना। टोटल कैपिटल यानी कि Capital Adjustment की आ गई और हमारा इसमें कुछ नहीं आने वाला रिवैल्यूएशन में। अकाउंट करेंगे क्लोज, दो लाख दस हज़ार यहाँ पर, दो लाख दस हज़ार यहाँ पर। अब मैं इसको अगर बांटूंगा to gain on revaluation, transfer करेंगे हम इसे कैपिटल अकाउंट में, तो ए और बी में जाएगा। दो लाख दस हज़ार को टू इस टू वन में बांटूँ तो तीन सत्ते इक्कीस, सात दूनी चौदह, तो एक लाख चालीस हज़ार ये हो गया और सत्तर हज़ार ये हो गया। ठीक, अब क्या करते हैं, देखो उसी फॉर्मेट से चल रहा हूँ मैं, कितना सिंपल तरीके से हो रहा है। कैपिटल अकाउंट की बात करें, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, सबसे पहले क्लोजिंग बैलेंस लिखेंगे कैपिटल का, थ्री लाख टू लाख, बिल्कुल सही, थ्री लाख ये हो गया, टू लाख ये हो गया। अब आगे चलते हैं, उसके बाद क्या क्या मैंने बताया था, कोई रिजर्व वगैरह, कोई लॉस, goodwill, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट, तो रिजर्व था डेढ़ लाख का रिजर्व था, तो रिजर्व बांट दो बाय रिजर्व अकाउंट। डेढ़ लाख को टू इस टू वन में बांटोगे तो कितना आएगा, एक लाख इसको मिलेगा, ठीक, और पचास हजार इसे मिलेगा। ठीक, अब सेकंड नंबर पे मैंने बताया था और तो कुछ नहीं है, सेकंड नंबर पे रिवैल्यूएशन का, थर्ड नंबर पे सॉरी रिवैल्यूएशन का गेन या लॉस, तो गेन हुआ है हमें, तो बाय revaluation account ब्रैकेट में लिख दो गेन। ठीक, गेन कितना हुआ एक चालीस इसका और सत्तर हजार इसका। थर्ड, आप goodwill की एडजस्टमेंट कर दो, सैक्रिफाइसिंग ये गेन कर रहे हो, तो यानी एंट्री क्या बनी, B debit to A, B का कैपिटल अकाउंट डेबिट करो किससे, टू एज कैपिटल अकाउंट, कितने से, बीस हजार से, बीस हजार ही हो गया। अब बी का को सेक्रीफाइस करा तो इसको पैसे मिलेंगे by A's capital account, sorry A's नहीं बीज आएगा ना, बी डेबिट हुआ है ना, बाय बीस कैपिटल अकाउंट, बीस हजार इसके अकाउंट में गए। और कुछ होएगा इसमें, नहीं होएगा। अब देखो इसमें लिखा है reserve is to be maintained at three lakh, यानी कि रिजर्व जो है वो तीन लाख का बना रहे हैं, डेढ़ लाख का था पहले वो बट गया, अब तीन लाख का बना रहे हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस तीन लाख को डेबिट करना पड़ेगा कैपिटल अकाउंट में, टू रिजर्व अकाउंट।
ठीक, तो कितना था रिजर्व जो बना रहे हैं, 3 लाख का रिजर्व था। तो 3 लाख का अगर मैं इस न्यू रेशियो में डेबिट करना पड़ेगा, 3 लाख का थ्री टू में बांटूंगा तो ये आएगा 3 लाख इंटू थ्री बाय फाइव, पाँच इक्का तीस, छः दिया अट्ठारह, एक लाख अस्सी और एक लाख बीस, जो कि हो जाएगा 3 लाख। ठीक, अब रिजर्व यहाँ पर वैल्यू रखनी पड़ेगी क्योंकि रिजर्व उन्होंने बनाया है 3 लाख का। अब थर्ड कह रहा है Capital Adjustment. देखो यहाँ तक Capital Adjustment हुई है, नहीं हुई तो यहाँ पर आके आप जितना भी चीज़ करते हो सारी चीज़ करने के बाद क्या करना है आपको, Capital Adjustment अभी नहीं करनी, ध्यान से सुनना। अकाउंट यहाँ पे क्लोज कर दो आप, यहाँ पर अकाउंट क्लोज करो। अभी समझा रहा हूँ क्यों कर रहा हूँ, अभी देखना। कैपिटल करना चाहे तो आप Capital Adjustment यहाँ कर सकते हो, लेकिन उससे आपको दिक्कत होएगी थोड़ी, मतलब कंफ्यूजिंग सी होएगी। आप यहाँ से करो डायरेक्ट, दो सत्तर और पचास, तीन लाख बीस हज़ार ये हो गया। ठीक, अब यहाँ तीन चार पाँच, पाँच चालीस और बीस, पाँच लाख साठ हज़ार ये हो गया, पाँच लाख साठ हज़ार ये, और तीन लाख बीस हज़ार यहाँ पर। टू बैलेंस सीडी निकाल लो, कितना आएगा, पाँच साठ में से एक अस्सी गए तो कितने गए, चार साठ, चार साठ में साठ गए चार और अस्सी बीस गए, तीन लाख अस्सी हज़ार यहाँ आ जाएगा, तीन लाख अस्सी हज़ार ही तो बचेगा, पाँच साठ चार साठ, हाँ ठीक है, तीन बीस में से एक बीस गए, सीधा बच गए दो लाख, दो लाख में से बीस गए एक लाख अस्सी हज़ार। अब इसको यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लो बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। अब करेंगे आराम से Capital Adjustment की एंट्री, अब कोई यहाँ पे दिक्कत भी नहीं होगी। तीन लाख अस्सी हज़ार ये और एक लाख अस्सी हज़ार ये। अब देखो Capital Adjustment की एंट्री करनी है तो मैं इसको मिटा देता हूँ। ठीक, चलो वर्किंग नोट बेशक आप ये नोट कर लेना, Capital Adjustment ये वर्किंग नोट नंबर 2 था और यहाँ पर आप वर्किंग नोट नंबर 1 इस तरीके से लिख दोगे, वर्किंग नोट नंबर 1। ठीक, यहाँ पर भी लिख दो वर्किंग नोट नंबर 1। अब वर्किंग नोट नंबर 2 चलेगा हमारा Capital Adjustment का। कैपिटल कह रहा था capital of the partners, total capital हमें दे रखी है 6 लाख, ठीक, और वो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में होगी, तो न्यू कैपिटल मतलब टोटल कैपिटल दे रखी है तो उसको न्यू रेशियो में बांटना पड़ेगा। ए का अगर मैं 6 लाख को थ्री इस टू टू में बांटना है, थ्री बाई फाइव ए को मिलेगा और बी को 6 लाख का टू बाई फाइव कर लो। अब कितना निकलेगा, 5, ये हो गया 12, एक बीस इंटू तीन, बारह तीन छत्तीस, तीन लाख साठ हज़ार इसको जाएगा और छः लाख ओ बारह इंटू दो दो लाख चालीस हज़ार इसको टोटल देख लो पाँच छः लाख ही आएगा, ठीक। तीन साठ इसकी कैपिटल है, दो लाख चालीस ये इनकी एक्चुअल कैपिटल है जो इनको रखनी है, ठीक। तीन साठ देखो, अब यहाँ पर ध्यान से देखो तीन अस्सी है और रखनी तीन साठ है, तीन अस्सी इसकी है और रखनी तीन साठ है, तो यानी कि बीस हज़ार रुपये लेकर चला जाएगा। अब हमें कुछ भी नहीं बता रखा कि वो करंट अकाउंट से करनी है कैश से बैंक, तो हमारी मर्जी है वो किससे करे। मैं आपको बैंक और कैश दे रखा है तो मैं बैंक अकाउंट से थ्रू कर रहा हूँ, ठीक। वैसे क्वेश्चन में अगर नहीं दिया हो तो वो आपकी मर्जी है किस पे करेगा। तीन साठ है, तीन साठ है और तीन अस्सी इन्होंने रखी हुई है, तो यानी कि बीस हज़ार लेके जाएगा। टू बैंक अकाउंट, एक मिनट थोड़ा ऊपर लिख देता हूँ, टू बैंक अकाउंट कितना लेके जा रहा है वो, बीस हज़ार लेके जा रहा है, तो बीस हज़ार डेबिट कर दिया मैंने। अब देखो, अब बी की बात करूं तो रखनी है दो चालीस, ठीक, ये इनकी न्यू कैपिटल है जो इनको हमें रखनी है, ये न्यू वाली है और वो ओल्ड है और है एक अस्सी, यानी कि इनको लाना पड़ेगा साठ हज़ार रुपये लेके आना पड़ेगा बी को। तो बाय बैंक अकाउंट पैसे लेके आएगा ये कितने, एक अस्सी है, रखनी दो चालीस, तो साठ हज़ार लेके आएगा ना। अब इसका टोटल करो, अब जो आपका बैलेंस सीडी आएगा वो आपका एक्चुअल बैलेंस सीडी है जो आपको यहाँ पे ट्रांसफर करना है। वैसे तो आएगी तो यही वैल्यू, देखो एक अस्सी और साठ हो गया कितना, दो लाख चालीस हज़ार, यहाँ आएगा तीन लाख अस्सी हज़ार, यहाँ पर भी तीन लाख अस्सी हज़ार और यहाँ पर दो लाख चालीस हज़ार। टू बैलेंस सीडी अगर मैं निकालूं वो निकलेगा तीन अस्सी में से बीस गए तीन लाख साठ हज़ार और यहाँ दो लाख चालीस हज़ार, वही बैलेंस निकल के आ गया जो हमें चाहिए था। तो वो ट्रांसफ़र करेंगे यहाँ पर तीन लाख, बैलेंस शीट में भी तो लिखना है, दो लाख चालीस हज़ार, टोटल कितना हो गया छः लाख, छः लाख हो गया एक। और उसके बाद अब देखो बाकी कोई एक चीज़ और थी, जब हमने लैंड एंड बिल्डिंग लिखी थी दो लाख दस हज़ार यहाँ पे, तो इसकी एक्चुअल वैल्यू मैंने बोला था एक साथ लिखना है, ठीक, हो जाता है कभी कभी जल्दी में, कोई नहीं, पाँच लाख थी ना इसकी एक्चुअल वैल्यू, ठीक। बाकी और कोई वैल्यू चेंज नहीं हुई, सिर्फ और सिर्फ आप पहले वैल्यूज फिल करते जाओ। क्रेडिटर्स में कोई चीज़ चेंज हुआ नहीं हुआ तो क्रेडिटर्स की वैल्यू लिख दो दो लाख। फर्नीचर में कुछ नहीं हुआ तो फर्नीचर कितना रहेगा अस्सी हज़ार, ठीक है, फर्नीचर एट्टी। स्टॉक कितना है दो चालीस का स्टॉक, दो लाख चालीस हज़ार का स्टॉक। डेटर्स की बात करूं, डेढ़ लाख के डेटर्स हैं हमारे, ठीक, देखो वंस के नीचे वंस, टेंथ के नीचे टेंस, बहुत सही से हो रहा है। देखो बैंक की बात करूं तो बैंक में चेंज आएगा। देखो बैंक का बैलेंस दे रखा है बैलेंस शीट में सिक्सटी थाउजेंड। अब देखो सिक्सटी थाउजेंड में से साठ हज़ार रुपये और आ गए, तो साठ और साठ कितने हो गए, एक बीस, एक बीस में से बीस हज़ार लेकर चला गया तो बचा कितना, एक लाख। अगर आप कैश या बैंक से करोगे तो आपको ध्यान रखना है कि बैंक की वैल्यू में चेंज होना है, ठीक, क्योंकि एक लाख साठ हज़ार था, साठ हज़ार में साठ हो रहा है, एक बीस और बीस गए एक लाख, तो कैश का बैलेंस तो उतना ही रहेगा क्योंकि हमने बैंक से एंट्री करी, कैश का है थर्टी थाउजेंड। बस सारी वैल्यूज होगी, आप बैलेंस शीट का टोटल कर दो, अगर मैच होगी तो आपकी जो लड़ाई है वो सक्सेसफुल रहेगी, जंग जीत जाएंगे हम। आइए देखते हैं इसका, देखते हैं छः तीन नौ और दो ग्यारह, ग्यारह लाख आया है यहाँ का टोटल। यहाँ का देख लेते हैं, ठीक, ज़ीरो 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 कॉमा, अब उसके बाद यहाँ भी ज़ीरो आ रहा है, उसके बाद देखो आठ चार बारह, बारह और पाँच सत्रह और तीन बीस, दो गया कैरी, पाँच और दो सात और दो नौ दस ग्यारह, ग्यारह लाख हमारी बैलेंस शीट मैच हो गई। देखा दोस्तों कितना सिंपल सा क्वेश्चन था, कितनी जल्दी हमने कर लिया। देखो आपको ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्वेश्चन को कितनी स्पीड से कर रहे हो, ठीक। इन क्वेश्चंस में बस प्रैक्टिस चाहिए, इनमें है कुछ नहीं ज़्यादा। ये तो change in psr है, बाकी एडमिशन का मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। जो अप्रोच मैं करता हूँ उस अप्रोच से करोगे तो आपको क्वेश्चन जल्दी हो जाएगा। इससे अगली जो वीडियो आएगी उसमें मैं आपको एक और क्वेश्चन कराऊंगा। इसका वो क्यों करा रहा हूँ, क्योंकि कभी कभार क्वेश्चन में क्या होता है कि बैलेंस शीट जो होती है ना, पार्टनर्स होते हैं, वो आप रिवाइज्ड वैल्यू रखना चाहते हैं। रिवाइज्ड वैल्यू मतलब नहीं रखना चाहते, ओल्ड वैल्यूज ही बुक में रखना चाहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर पाँच लाख रख दी ना, वो नहीं रखना चाहते, तो ऐसे केस में क्या होगा, वो एक और क्वेश्चन कराऊंगा, फिर उसके बाद ये चैप्टर कंप्लीट और एडमिशन स्टार्ट करेंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, समझ में आई, तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको अकाउंट्स की इसी तरह की पूरी वीडियोस मिलने वाली है। और वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। होपफुली वीडियो समझ में आई और प्रैक्टिस करते रहिए। सेहत का ध्यान रखिए। Good bye, take care.